साइकोलॉजी ऑफ मनी के ऑथर मॉर्गन हसल ऐसा कहते हैं कि इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि Warren Buffett के अंदर इन्वेस्टिंग स्किल है, लेकिन वहीं पर Warren Buffett के गेम में जो असली खेल है ना दोस्तों, वो है टाइम का। आज के समय में Warren Buffett के पास 115 बिलियन डॉलर से ज़्यादा की नेटवर्थ है, जिसमें से 99% वेल्थ उनके 60 बर्थडे के बाद जनरेट हुआ था। देखिए, जहां एक तरफ अच्छे प्रॉफिट के लिए कहां और कितना इन्वेस्ट करना ज़रूरी है, जिसको हम इन्वेस्टिंग स्किल कहते हैं, ठीक उसी के साथ साथ जो असली पावर है ना बॉस, वो कंपाउंडिंग में है, और कंपाउंडिंग जो है वो टाइम पर डिपेंड करता है। तो दोस्तों, इससे आपने क्या सीखा? अगर आपको पोटेंशियल इन्वेस्टर बनना है तो इन्वेस्टर को लॉन्ग टर्म में रखना होगा। लॉन्ग टर्म के लिए आप कंपनी में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, और वो भी ऐसे कंपनीज में जो कि ट्रस्टेड हैं।